Good morning, my dear students. How are you? I hope you all are fine. Now, welcome you once again in your science class. Dear students, today we will start our chapter number 3, Nature of Matter. Okay, as the name indicate, nature of matter. कि मैटर का नेचर कैसा है। तो सबसे पहले क्वेश्चन आता है कि मैटर क्या होता है, है ना, नेचर ऑफ मैटर। अब मैटर का जो नेचर है वो कैसा है, ये हमारा चैप्टर है। लेकिन सबसे पहले ये पता होना चाहिए कि मैटर क्या होता है, what is a matter. अब उसको डिस्कस करने से पहले कि मैटर क्या है, ठीक है, उसको डिस्कस करने से पहले हम कहते हैं, कहता है मैटर क्या होता है। Matter is anything which has a mass and occupy space. कोई भी चीज़ जिसमें वेट होता है अपना थोड़ा सा भी, है ना, और जो जगह घेरती है, ऑक्यूपाई स्पेस। ऑक्यूपाई स्पेस मतलब जो जगह घेरती है उसको हम क्या कहेंगे, मैटर। ठीक है, और उसको और अच्छे से समझने के लिए हम थोड़ा सा टॉपिक स्टार्ट करते हैं, थोड़ी सी स्मॉल सी एक्टिविटी है हम वो डिस्कस करते हैं। आफ्टर that मैं आपको और अच्छे से एक्सप्लेन करूँगी कि what is matter, फिर आपको क्लैरिफाई हो जाएगा। तो कहते हैं you see a variety of material around us. अगर आप अपने चारों तरफ देखें, जहाँ भी आप अभी आप बैठ के वीडियो देख रहे हो, है ना, या मुझे सुन रहे हो, तो जहाँ पे भी आप बैठे हो बेटा, आप अपने अराउंड अगर आप अपने देखोगे चारों तरफ, अपने अराउंड अगर आप एक बार नज़र डालोगे, there are so many things around yourselves and they have different shape, size, colour and other properties. कि जितनी भी आपके आसपास की चीज़ें हैं उन सबका शेप अलग होगा, साइज़ अलग होगी, कलर्स भी अलग होंगे एंड अदर प्रॉपर्टीज़। इसके अलावा जो भी उनकी प्रॉपर्टीज़ होंगी वो भी डिफरेंट होंगी, है ना। It is difficult to study each and every property of every material separately. और हमारे लिए बहुत डिफ़िकल्ट है, बहुत मुश्किल है अगर हम ये कोशिश करें कि हर एक जो मटेरियल आपके आसपास है उसकी हर एक प्रॉपर्टी को अगर हम अलग-अलग स्टडी करना चाहें तो it is very very difficult. तो हम क्या करते हैं इसको ईजी बनाने के लिए, सपोज अगर आप क्लास में मेरे पास थर्टी स्टूडेंट्स हैं और मैं चाहूँ कि मैं थर्टी के थर्टी बच्चों की हर एक थर्टी, हर एक इंडिविजुअल स्टूडेंट की मैं जितनी भी उस प्रॉपर्टी है उस बच्चे की, जितनी भी उसकी एबिलिटी है, चाहे वो पॉजिटिव है चाहे नेगेटिव है, जितना भी उसके अंदर पॉजिटिव बातें हैं या नेगेटिव बातें, अगर मैं उनको अलग-अलग स्टडी करने की सोचूं तो it is very very difficult for me. तो इसको ईजी बनाने के लिए हम क्या करते हैं, बच्चों के ग्रुप बना देते हैं। क्लास में हम ग्रुप्स बना देते हैं। इन अ सेम वे हम क्या करेंगे, आपके आसपास जो भी मटेरियल्स हैं उनको हम क्या करेंगे, उनके ग्रुपिंग कर देते हैं।
और ग्रुप बना करके उनको अलग अलग कैटेगरीज में डिवाइड कर देते हैं। ठीक है, तो अब कैसे कैसे हम डिवाइड करेंगे, किस बेसिस पे डिवाइड करते हैं, तो कुछ यहाँ पे हम उनकी जनरल प्रॉपर्टीज़ ले लेते हैं। तो सबसे पहले कहता है, जैसे यहाँ पे देखिए इसने कैसे प्रॉपर्टीज़ ली हैं, लाइक यहाँ पे इसने क्या किया है, एक ये बॉक्स लिया हुआ है, एक ये बॉक्स लिया हुआ है। इस बॉक्स में आप देखो ये भी मार्बल्स हैं, एक ये मार्बल्स हैं, दोनों मार्बल्स लिए हुए हैं। इनमें और इनमें क्या डिफरेंस है आप देख रहे हो, इनमें जो मार्बल्स हैं they have same shape and size, एक रेड कलर के हैं, ब्लू कलर के हैं, है ना। इनका जो है कलर डिफरेंट डिफरेंट है, एक रेड कलर है और एक ब्लू कलर के हैं, बट सेम क्या चीज़ है, उनका सेम शेप है और सेम उनकी साइज़ है। हमने इनको एक कैटेगरी में रख दिया, मतलब एक उनकी प्रॉपर्टी, दो प्रॉपर्टी उनकी मैच कर रही है, शेप सेम है, उनका साइज सेम है, ठीक है, कलर डिफरेंट है, तो हमने इनको एक ग्रुप में रख दिया। सेकंड अगर आप देखते हो, सेकंड टेबल में क्या है, अब यहाँ पे भी दो, अब यहाँ पे कलर सेम है, हमने कलर सेम ले लिया, अब लेकिन यहाँ पे उनका शेप अलग है, साइज़ भी अलग है, ये बड़ा है वो छोटा है, है ना। उनका shape, they have the same colour and shape but they differ in their size. अब कलर भी सेम है, उनका शेप भी सेम है, दोनों ही राउंड है, ये भी राउंड है, ये भी राउंड है, बट इनका क्या डिफरेंट है, साइज़ डिफरेंट है, है ना। तो इस तरह से हमने इनके दो ग्रुप्स बना लिए। तो कहता है नाउ, अब हमारे पास कुछ और मटेरियल्स मैंने आपको यहाँ पे दे दिए हैं, like water, wood, air, glass tumbler, steel plate, milk, plastic bucket, kerosene, ठीक है। इसके अलावा भी मेरे पास कुछ मटेरियल्स हैं, like I am showing. Yes बेटा, now see there are some materials. I have some materials like this is match box, ठीक है, ये मैच बॉक्स है, मेरे पास मैच स्टिक है, it is made of of wood, okay. Another is a glass of water, one this is steel spoon, another one is pen, plastic pen, cow milk, and this is a cardboard made up of wood, and this is again made up of wood. Now see these materials and now tell me which one of these, इनमें से कौन से materials जो हैं they are naturally occurring and the other one is by man made, है ना। Now 1 2 3 4 5 6, I have 6 materials. इनमें से अब आप देखेंगे कि कुछ मटेरियल्स ऐसे हैं जो नेचर में अपने आप नेचुरली मिलते हैं, मतलब जो हम नहीं प्रिपेयर करते, लाइक वाटर, है ना। वाटर को हम तो प्रिपेयर नहीं करते, ये नेचुरली मिलता है, नेचर में अपने आप ऑलरेडी अवेलेबल है। In the same way wood, है ना, आपकी जो लकड़ी है ये भी हमारी मैन मेड तो नहीं है, इसको हमने तो नहीं बनाया, okay. Like cow milk, milk जो है ये आप तो खुद नहीं बनाते, है ना, मिल्क भी जो है वो ऑलरेडी एनिमल से हमें मिलता है, नेचर से ही प्रोवाइड होता है। So these materials like milk, Water and wood, these are the materials which occur naturally, जो नेचर में अपने आप ऑटोमेटिकली मिलते हैं, so they are called natural materials. And like the other one like steel, plastic, है ना, और ये ग्लास का जो हमारा ग्लास है, ये जो मेरा ये वाले जो मटेरियल्स हैं they are not occur naturally, ये नेचर में नहीं मिलते हैं, they are prepared by the man, इनको मैन खुद प्रिपेयर करते हैं, है ना। प्लास्टिक हम खुद प्रिपेयर करते हैं, स्टील हम खुद प्रिपेयर करते हैं, ग्लास का जो मेरा टम्बलर है ये हम खुद प्रिपेयर करते हैं। So these type of materials are known as man made और सिंथेटिक मटेरियल्स। क्लियर हो गया बेटा? तो कुछ जो हमारे नेचर में मिलते हैं they are known as natural material and the other one are synthetic और मैन मेड मटेरियल। क्लियर हो गया? यस बेटा, now see here, अब जितने भी मटेरियल्स मैंने अभी आपको एक्टिविटी में दिखाए they have different different properties, है ना, उनकी प्रॉपर्टीज़ डिफरेंट डिफरेंट हैं, उनकी शेप डिफरेंट है, साइज़ डिफरेंट है, बट उनमें से कुछ जो है वो नेचुरली अकरिंग है और जबकि अदर जो है वो मैन मेड है। तो जो नेचुरली अकरिंग है उनको हम क्या कहते हैं, नेचुरल मटेरियल, और जो प्रिपेयर्ड बाय मैन है, जिनको मैन ने प्रिपेयर्ड किया है, they are known as man made और सिंथेटिक मटेरियल। क्लियर हो गया? तो इस, इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, हमारे मटेरियल्स को दो कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं, natural material and man made material. तो जो मैंने भी आपको एक्टिविटी दिखाई या फिर आपको जो ऊपर ये नेम दिए हुए हैं, इनमें से आप क्या करेंगे, इन मटेरियल्स को इस टेबल में क्लासीफाई कर देंगे। वुड किसमें आएगा, सबसे पहले है वुड। वुड किसमें आएगा, नेचुरल मटेरियल में। वाटर नेचुरल मटेरियल में, एयर नेचुरल मटेरियल में, ग्लास टम्बलर मैन मेड में, स्टील प्लेट मैन मेड में, मिल्क नेचुरल मटेरियल है, plastic bucket and kerosene they are man made. ठीक है, तो ये आ जाएँगे आपके natural material and man made material. Clear हो गया? Now the next is matter. अब मैटर क्या है, मैंने अभी आपको चैप्टर के स्टार्टिंग में बताया था कि नेचर ऑफ मैटर हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। ठीक है, तो अब मैटर क्या है, कहता है जितनी भी चीज़ें आपके आसपास आप देख रहे हो they all are made up of matter. अब मैटर क्या है, it is something which has mass, जिसका कुछ ना कुछ मास हो, मास मतलब उसमें थोड़ा सा भी वेट हो। यस बेटा, जिसमें थोड़ा सा भी वेट हो एंड उसमें, uh, विच ऑक्यूपाई स्पेस, और जो स्पेस को घेरती है, तो उस चीज़ को हम क्या कहते हैं, मैटर। क्लियर हो गया? It is something which has mass, कि उसमें मास है, विच हैज़ ऑक्यूपाई स्पेस, और जो स्पेस को घेरती है। फॉर एग्जाम्पल अब ये पेन है, अब मैंने इस पेन को रखा तो इस पेन ने इतना जो स्पेस है ये कवर कर लिया है। ठीक है, तो अगर आप ये खाली ग्लास देख रहे हो, ये एम्प्टी ग्लास है, है ना, अगर आप इसके अंदर भी देखो, अभी आपको एम्प्टी लग रहा है, लेकिन इसके अंदर भी क्या है, एयर है। ठीक है, इसके अंदर भी क्या है बेटा, एयर है। ये ग्लास एम्प्टी लग रहा है but it is not empty, इसके अंदर भी क्या है, एयर है। और एयर के अंदर भी क्या होता है, एयर भी स्पेस घेरती है। आप इसको एक और अच्छा एग्जाम्पल से समझ सकते हो, बैलून।
आप बैलून में देखते हो कि एक बैलून है, ठीक है, आप मार्केट से एक बैलून परचेज किया आपने, उसके अंदर कोई भी हवा नहीं है, लेकिन जब आप उसमें एयर फिल करते हो तो वो फूल जाता है, है ना। तो it means क्योंकि वो उसके अंदर जितना भी स्पेस होता है बैलून के अंदर का, वो सारा वो कवर कर लेती है। क्लियर? तो कहता है ऑल मैटर कैन बी, जितनी भी चीज़ें आपके आसपास है हमने क्या कर दिया है, उनको थ्री कैटेगरीज में डिवाइड कर दिया है। जैसे हमने पहले किया था ना, मटेरियल को नेचुरली अकरिंग और मैनमेड, नेचुरल मटेरियल और मैनमेड मटेरियल, इसी तरह से अब हमारे आसपास जितने भी मटेरियल्स हैं हमने उसको उनकी फिजिकल स्टेट के आधार पे कि वो कैसे दिखते हैं उसके बेसिस पे हमने उनको थ्री कैटेगरीज में डिवाइड कर दिया है, solid, liquid and gas. Clear है? सॉलिड, लिक्विड एंड गैस, हमने थ्री स्टेट्स में इनको डिवाइड कर दिया है। यस बेटा, नाउ नेक्स्ट पेज पे ये टेबल गिवन है। यहाँ पे इस टेबल में सॉलिड, लिक्विड एंड गैस का कॉलम बना हुआ है। And what you have to do, आपको फाइव एग्जाम्पल्स लिखने हैं सॉलिड के, लिक्विड के एंड गैस के, जो आपके आसपास आप देखते हो, ठीक है, which you see around yourself. Next आता है मैटर का कंस्टिट्यूशन, मीन्स मैटर किससे मिलके बना है। अब जितनी भी चीज़ें आपको मैंने बताई, जो, जो भी आपके अराउंड जितनी भी मटेरियल है, they all are made up of very small particles that are known as, that are known as small particles, and different states of matter have different arrangement of these particles. अब हमने पढ़ा कि हमने उनकी फिजिकल स्टेट के बेसिस पे हमने उनको सॉलिड, लिक्विड और गैस कह दिया। मतलब इनके तीनों के अंदर पार्टिकल्स हैं, छोटे-छोटे पार्टिकल्स हैं जिनसे मिलके मैटर बना है। लेकिन अब इनके मेटल, अ, इन मटेरियल जो ये जो, जो छोटे-छोटे पार्टिकल्स हैं, इनके अरेंजमेंट का डिफरेंस है, ठीक है, इनके अरेंजमेंट का डिफरेंस है जिसकी वजह से कुछ पार्टिकल सॉलिड हैं, कुछ लिक्विड है और कुछ गैस है। क्या-क्या डिफरेंस है उसको देखने के लिए सबसे पहले आप ये डायग्राम देखिए। यहाँ पे डायग्राम गिवन है, एक ये डायग्राम है जिसमें आप देख रहे हो रेड कलर की ये बॉल्स हैं, है ना, ये ब्राउन कलर या रेड कलर की जो ये बॉल्स हैं आप देख रहे हो कि ये कैसे अरेंज्ड हैं, बिल्कुल ऐसे वन बाय वन, है ना। सो बेटा you can see कि यहाँ पे जितने भी पार्टिकल्स हैं हमारे, they are of same size. एक तो वो सेम साइज़ के हैं, जैसे हमने स्टार्टिंग में पढ़ा था चैप्टर के, ये सेम साइज़ के हैं and they are very tightly packed, है ना, वो एक प्रॉपर रो में खड़े हैं, they are very tightly packed, okay. लेकिन अगर आप यही इस वाले में देखो तो आप क्या देखेंगे, सेम साइज़ के पार्टिकल्स तो हैं but they are not properly arranged and they are not tightly packed. Properly arranged भी नहीं है, उनके बीच बीच में थोड़ा थोड़ा गैप है। यही अगर आप थर्ड प्रॉपर थर्ड इसमें देखें मैटर के स्टेट में, तो यहाँ पे आप देखें पार्टिकल का साइज सेम है but they are very far from each other, ये और भी दूर दूर हैं। तो इस बेसिस पे हमने क्या किया है, थ्री प्रॉपर्टी, इन इस प्रॉपर्टी के बेस पे हमने मैटर को थ्री कैटेगरीज में डिवाइड कर दिया है। सबसे पहला है solid, the second is liquid and third is gas. In solid में जो पार्टिकल्स हैं, कहता है सॉलिड स्टेट में पार्टिकल्स जो हैं वो टाइटली पैक्ड हैं एक दूसरे के साथ साथ, और इतना टाइटली पैक्ड हैं they can not move, वो हिल भी नहीं सकते, ओके।
और इसी वजह से जो सॉलिड चीज़ें होती हैं उनका शेप कैसा होता है, फिक्स्ड, और उनका वॉल्यूम भी कैसा होता है, डेफिनेट। जैसे अभी ये मेरे पास एक ग्लास है, है ना, I have this glass, या अगर मैं बात करती हूँ ये मेरे पास एक स्पून है, अगर आप ये देखिए सॉलिड है क्योंकि इसके जो पार्टिकल्स हैं they are very tightly packed. अगर आप इसको प्रेस भी करोगे ये अपना शेप चेंज नहीं करेगा, नहीं करेगा ना, तो ये इस तरह के जो पार्टिकल्स होते हैं they are known as solid. बात करते हैं लिक्विड्स की। अब आप लिक्विड में हैं, आप देख ही रहे हो कि they are less tightly packed. Packed तो ये भी होते हैं बट ये they are less tightly packed, उतना ज़्यादा टाइटली पैक्ड नहीं होते। अब टाइटली नहीं है तो इजीली मूव भी कर सकते हैं, है ना। बट अब इनकी शेप प्रॉपर नहीं है लेकिन इनका वॉल्यूम प्रॉपर है। ओके, क्या है, they have definite volume but not definite shape. Suppose अगर आप एक ग्लास वाटर ले रहे हो, ठीक है, सपोज अगर आपने पानी लिया है, यस बेटा, सपोज अब आपने क्या किया है, इस ग्लास में वाटर लिया है, ये वाटर का लेवल देखिए आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ तक पानी का लेवल है, है ना। अब इस ग्लास में आपने इस टम्बलर में डाला तो इसने इसकी शेप ले ली। सपोज अगर आप क्या करेंगे, अब आप इसी को अगर आप डालते हो किसी दूसरे कप में या इस स्टील ग्लास में अगर आप डालते हो, ग्लास का जो वॉल्यूम है यानी कि जितना वाटर है वो उतना ही रहेगा, लेकिन अब वो शेप किसकी ले लेगा, किसकी ले लेगा, इसकी। इन अ सेम वे अगर आप इसको किसी बाउल में डालते हो तो ये किसकी शेप ले लेगा, बाउल की शेप ले लेगा, बट जितना वाटर आपने लिया है वो उतना ही रहेगा। So we can say that कि जो आपका लिक्विड चीज़ें हैं उनका शेप फिक्स नहीं है बट उनका वॉल्यूम फिक्स है। क्लियर हो गया my dear kids? और थर्ड आता है मेरा गैशियस स्टेट। इसके पार्टिकल्स ना तो टाइटली पैक्ड हैं, उनके बीच में बहुत ज़्यादा स्पेस है, तो इस वजह से ना तो इसकी कोई फिक्स्ड शेप है ना ही इसका फिक्स्ड वॉल्यूम है। क्लियर है, ना ही इसका कोई फिक्स्ड शेप है ना ही इसका कोई फिक्स्ड वॉल्यूम है। You can do one thing, आप क्या कर सकते हो, आप अपनी नोटबुक में ये जो शेप्स हैं आप इसको या तो आप पीस ऑफ पेपर, अलग अलग पीस ऑफ पेपर को कट करके राउंड शेप में आप ड्रॉ कर सकते हो, या आप सिंपल पेंसिल से ड्रॉ कर सकते हो। अदरवाइज आप बिंदी को लेके, है ना, you can, uh, do one thing, आप बिंदी ले सकते हो छोटी छोटी, उनको आप पेस्ट कर सकते हो इस तरीके से। ठीक है, अगर आप बिंदी को पेस्ट कर देते हो तो you can draw the solid, liquid and gaseous states of matter. आप यहाँ पे बिंदी का भी यूज़ कर सकते हो, उनको इस, इस तरह से आप अरेंज कर दीजिए तो it becomes solid, it becomes liquid and it becomes gaseous state. Clear हो गया? Now the properties of matter. अब आता है प्रॉपर्टीज ऑफ मैटर कि जो हमारी ये प्रॉपर्टीज हैं सॉलिड, लिक्विड और गैस, अब इनकी क्या-क्या प्रॉपर्टीज हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं अपीयरेंस एंड फील। ठीक है, यहाँ पे हम कुछ कॉमन प्रॉपर्टीज के बारे में पढ़ेंगे। अपीयरेंस एंड फील। अपीयरेंस मतलब ये दिखती कैसे है, फील मतलब आप इसको जब टच करके देखते हो तो how will you feel that. ठीक है, तो कहते हैं materials are known to differ from one another in terms of their appearance, कि जो भी मटेरियल्स हैं वो एक दूसरे से डिफरेंट हैं दिखने में, है ना। दिखने में कैसे अपीयरेंस है, कुछ जो है वो देखने में बिल्कुल चमकदार होते हैं। लाइक अगर मैं स्पून की बात करती हूँ, ठीक है, ये दिखने में देखो चमक आ रही है इसमें, इसमें लस्टर है, अगर आप ये लेते हो, इसमें भी हल्का सा लस्टर है। अगर आप कोई और चीज़ लेते हो, लाइक मेरे पास एक ये किट है और आप इसमें देख रहे हो, इसमें इतना किट में इतना शाइनिंग नहीं है, आपको शायद वीडियो में लग रहा है बट एक्चुअल में इतना ये शाइनी नहीं है। क्लियर है? तो कुछ चीज़ें जो हैं वो हमारे को दिखने में, हमें जो दिखने में क्या लगता है, when they appear very lustrous, और कई जो होती हैं वो दिखने में डल लगती हैं। एंड देयर फील, फील मतलब टच करके अगर आप किसी चीज़ को देखते हो, like yes now what is saying, कहता है metals generally have lustre. Metal में क्या होती है, लस्टर होती है, यानी कि and a polished piece of marble. जैसे अगर आप मार्बल आपके घर में लगाएंगे तो आप देखेंगे उसका स्मूथ फील होता है। फॉर एग्जाम्पल अगर आप अब ये देखिए, ये मेरा स्पून है, अब आप इसको टच करके देखिए, ये आपको स्मूथ फील होगा, ठीक है। लेकिन अगर आपके पास ये सैंड पेपर है, अगर आप इसको टच करके देखेंगे, अगर आप बहुत ध्यान से देख रहे हो तो ये रफ सरफेस है, ठीक है। इसी तरह से अगर आपका ये मैच बॉक्स है, अगर आप इसको यहाँ से टच करके देखते हो तो ये स्मूथ है, लेकिन अगर आप इसको यहाँ से टच करेंगे, ये वाला सरफेस है ना, तो ये इसका स्मूथ, इसका सरफेस कैसा है बेटा, रफ सरफेस है। इसी तरह से आपके घर के आसपास भी बहुत सारी डेली लाइफ की चीज़ें होंगी। एग्जाम्पल आप उनको टच करके, आप उनको फील करके देखिए कि how they are, uh, appearance and when how they are feel. आप उनको कैसे फील करते हो जब आप उनको टच करते हो, when you touch that items, ठीक है, आइदर they are smooth और either they are rough surface. Clear है? हियर इज एन एक्टिविटी, इसी से रिलेटेड एक्टिविटी दी हुई है। यहाँ पे कह रहा है कि वो आपके आसपास जितनी भी चीज़ें हैं आप उनको देखिए, लाइक इसने पॉलिश मार्बल दिया है, इसका आप ये स्मूथ है या रफ है, यहाँ पे लिखेंगे लस्ट्रस है या डल है, ठीक है। पॉलिश मार्बल है तो ऑब्वियसली ये स्मूथ है और लस्ट्रस भी होगा, इसमें चमक होती है। सैंड पेपर, ये मैंने अभी आपको दिखाया था सैंड पेपर, ठीक है, ये छूने में रफ है और डल भी है, ये चमक नहीं होती इसमें। अगर आप अपने ऐसे ही अगर आप लेते हो स्पून को, है ना, तो ये भी स्मूथ है, और अगर आप इसकी बात करते हैं तो ये लस्टरस है इसके अंदर भी। अगर आप एक स्टोन ले लेते हो, अगर आप यहाँ पे आप स्टोन लिख दोगे, स्टोन छूने में रफ होता है और वो डल होता है। क्लियर हो गया? सो ये हमारी टू प्रॉपर्टीज होगी, एक हो गया अपीयरेंस वाइज कि वो स्मूथ है या रफ है, और दूसरा हो गया कि वो फील करके, आप उसको जब फील करते हो, सॉरी उल्टा बोल दिया मैंने, कि अगर आप फील करते हो तो आप बता, देखेंगे कि वो स्मूथ है या रफ है। अपीयरेंस में आपको पता लगेगा कि उसमें लस्ट्रस है या वो डल है, ठीक है, उसमें चमक है या नहीं है। तो एक तो ये प्रॉपर्टी होगी। सेकेंड प्रॉपर्टी आ गई हमारी ट्रांसपेरेंसी, ठीक है, कि the the property of material to allow light to pass through it, कि अब आपकी कोई मटेरियल जो अपने में से लाइट को पास होने दे, that is known as transparency. तो उसकी उस प्रॉपर्टी को हम क्या कहेंगे, ट्रांसपेरेंसी।
कैसे? और अगर कोई मटेरियल अपने में से लाइट को अलाउ नहीं करता, पास होने नहीं देता, तो that object is known as opaque material. उसको आप क्या कहेंगे? Opaque material. तो let us see an activity. Yes बेटा, now next अब हमें ये देखना है कि हमारी जो ऑब्जेक्ट है उसके अंदर ट्रांसपेरेंसी की प्रॉपर्टी है या नहीं है। For this I have this glass. Okay, अब हमें ये देखना है कि इसके अंदर ट्रांसपेरेंसी है या नहीं है। Now here is I am having a candle, ठीक है, अब बर्निंग कैंडल जो जल रही है, अब मैंने इसके अंदर से यहाँ पे ये रख दिया है। आप you can see, wait, I have taken this glass. अब आप देखिए, will you able to see the lighted candle? आपको लाइटेड कैंडल दिख रही है ग्लास में से, है ना? Is it visible? Yes, it is visible. आपको कैंडल दिख रही है। तो this property is known as the transparency, कि ये प्रॉपर्टी इस मैटर की, ये मेरा सॉलिड ग्लास है, है ना, ग्लास जो है ये मेरा सॉलिड है, तो इसकी ये प्रॉपर्टी जिसकी वजह से आप इजीली लाइट को जलते हुए देख पा रहे हो, क्योंकि लाइट इस ग्लास में से क्या हो रही है, पास हो रही है, तो इसलिए हम कह सकते हैं कि जो ग्लास है it is a transparent material. Clear है? अब आप देखो मैं इसके अंदर वाटर डाल रही हूँ थोड़ा सा, ये मेरे पास ग्लास है, I am putting some water. अब आपने देखना जहाँ पे वाटर ऐड किया मैंने उस एरिया से आप देखेंगे कि क्या हमें कैंडल दिख रही है। यस, विजिबल है ना, लाइट, लाइट जलती हुई दिख रही है जहाँ पे मेरा पानी है। जितने एरिया में मैंने वाटर लिया वहाँ से आपको कैंडल लाइट, लाइट जलती हुई नज़र आ रही है, है ना। तो it means water भी जो है वो क्या है, it is also the transparent. हम एक काम करते हैं, इसमें थोड़ा सा वाटर और ऐड कर, यस हमने वाटर और ऐड कर लिया। अब आप देखिए, ये आपको कैंडल दिख रही है जहाँ पे पानी है वहाँ से बिल्कुल लाइट तो दिख रही है ना, कैंडल पूरी तरह से नहीं दिख रही बट लाइट जिसमें से पास हो रही है, तो we can say water जो है वो भी क्या है, उसके अंदर भी क्या प्रॉपर्टी है, ट्रांसपेरेंसी की प्रॉपर्टी है। अब आप सोचिए, अब कैंडल और मेरे कैमरा के बीच में या मेरे बीच में क्या चीज़ है बेटा, एयर है ना, क्या है मेरे और कैमरा के बीच में, एयर। अब वो एयर भी क्या है, ट्रांसपेरेंट है, तभी मैं इस लाइटेड कैंडल को क्या देख पा रही हूँ। अगर अब हम रख देते हैं इस ग्लास को, now I am putting this glass in front of the lighted candle, burning candle. अब मैंने इस ग्लास को रख दिया, now are you able to see the candle? क्या अब आप इस कैंडल को देख पा रहे हो? नो।
So this type of material जो कि लाइट को अपने में से पास होने नहीं देते, that do not allow light to pass through them, जो अपने में से लाइट को पास होने नहीं देते, इस तरह के मटेरियल को हम क्या कहते हैं? Opaque material. What we call बेटा? Opaque material. Clear हो गया? जिसमें से लाइट क्रॉस हो जाती है, लाइक हमारा अभी मैंने आपको ट्रांसपेरेंट ग्लास, ये मेरा हो गया ट्रांसपेरेंट ऑब्जेक्ट और ये मेरा हो गया ओपेक ऑब्जेक्ट। क्लियर है? अब मेरे पास ये स्केल है, अब आप इस स्केल में से भी देख पा रहे हो लाइट हमें दिख रही है, कैंडल की जो फ्लेम है वो हमें नज़र आ रही है लाइट। तो this plastic scale is also an example of, example of transparent material, है ना। Now I have this spoon, अब आप इस स्पून से देख पा रहे हो? No. So it is an example of opaque material. Now what would I take? Ah, I have a box. Yes. Now the candle is visible? No. So it is also an example of, ये कार्डबोर्ड है, एक छोटा सा छोटा कार्डबोर्ड का टुकड़ा है। It is also an example of opaque material. So you will see around yourself, आप भी अपने आसपास बहुत सारे मटेरियल बेटा आप चेक कर सकते हो कि कौन-कौन सी ऑब्जेक्ट्स हैं जिसके थ्रू आप लाइट को इजीली, जो अपने में से लाइट को इजीली पास होने देते हैं और जो अपने में से that do not allow light to pass through them, so they are called opaque, and the other material which allow light to pass through them, they are known as transparent material. Clear हो गया? तो ये होगी हमारी थर्ड प्रॉपर्टी। फर्स्ट प्रॉपर्टी हमने मैटर की पढ़ी कि how they appear, lustrous and dull. Second property हमने पढ़ी कि वो स्मूथ है या रफ है फील करने पे। थर्ड हमने अब पढ़ा कि ट्रांसपेरेंट है या वो ओपेक ऑब्जेक्ट है। क्लियर हो गया? यस बेटा। Now the next property is floating and sinking. Floating means होता है तैरना एंड सिंकिंग मीन्स डूबना। Now there are so many matter, there are so many objects around yourself. इनमें से कुछ जो आपके ऑब्जेक्ट्स हैं या कुछ ऐसे मटेरियल्स हैं जो कि वाटर में फ्लोट करते हैं और कुछ ऐसे हैं जो वाटर में सिंक करते हैं। Now I have some materials, now let us see कि कौन इसमें से वाटर में फ्लोट करेगा और कौन सा इसमें से सिंक करेगा। Clear? So first I have the pearl. एक छोटा सा मेरे पास पर्ल का टुकड़ा है। Now let us see what will happen. देखिए, ये देखिए, ये इसमें क्या कर गया है, सिंक हो गया है, है ना। Now another, I have a piece of foam. एक मेरे पास छोटे छोटे टुकड़े हैं फोम के। सो let us सी कि अब इनका क्या होता है, देखते हैं।
They are floating, है ना, वो ऊपर तैर रहे हैं। Another, I have a pencil shop, ये मेरे पास पेंसिल के शॉप्स हैं कुछ। Let us सी, ये भी क्या कर रहे हैं, float. I have this piece of plastic, now let us see कि इनका क्या होता है, ये भी फ्लोटिंग है, है ना। इसके अलावा आप भी, आप पीस ऑफ पेपर है या आपके पास छोटे-छोटे पेबल्स हैं, अगर आप उनको डाल के ड्रॉप करके देखेंगे, so you will find out that the some materials are floating and some materials are sinking in the water. So दो material which are floating, the material which are floating in water, जो वाटर में फ्लोट कर रहे हैं, क्यों फ्लोट कर रहे हैं? Because they are lighter in weight, है ना, because they are lighter in weight than water. वो वाटर से वेट में हल्के हैं। पानी पे, वाटर पे कौन सी चीज़ फ्लोट करेगी? Which is lighter in weight, जिसका वेट पानी से हल्का होगा, वही चीज़ पानी में क्या करेगी? फ्लोट करेगी। ठीक है, लाइक अब आपको इतनी सारी चीज़ें मैंने दिखा दी, पेंसिल के शॉप हो गया, अदरवाइज हमारे पास आप यहाँ पे देख रहे हो ये मेरे पास फॉर्म है, है ना, और ये मैंने प्लास्टिक का टुकड़ा डाला एक। So this things are lighter in weight, ये वाटर से हल्की थी तो that why they are floating in water. और उसके अंदर आप देख रहे हो मैंने डाला पर्ल का टुकड़ा, अभी आप कुछ पेबल्स भी ट्राई कर सकते हो या कुछ सैंड ट्राई कर सकते हो, रबड़ का टुकड़ा ट्राई कर सकते हो। दे विल सिंकिंग, ठीक है, they will sink in water, वो पानी में डूब जाएँगे, पानी में नीचे बैठ जाएँगे। Why? Because they are heavier than the water, क्योंकि वो पानी से हैवी हैं। जो भी चीज़ पानी से हैवी होगी वो पानी में सिंक हो जाएगी और जो चीज़ पानी से हल्की होगी वो पानी में फ्लोट करेगी। So my dear kids, this is all for today. आज की वीडियो में हम इतना ही डिस्कस करेंगे हमने, ठीक है। If you have any doubt, any query, you can contact me. और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ आप कमेंट करके बताइए, वीडियो को लाइक कीजिए। And if you have, if you find any difficulty, अगर आपको कोई भी डिफ़िकल्टी लगती है या आपको लगता है कि मैम को किसी तरह की चेंजेस की नीड है, यू आप हमें वो भी कमेंट करके बता सकते हैं। So thank you my dear kids, this is all for today. Thank you, bye bye.